नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूँगा कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के बारे में। एक्चुअली देखा जाए तो तीन कंपनी के बारे में बात करूँगा और तीनों ही तीन आ, सरकारी कंपनी है। मतलब इस कंपनी का हिस्सेदारी सबसे ज़्यादा सरकार के पास है, गवर्नमेंट के पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। तो इस कंपनी के बारे में आज इसीलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, सर ऐसे कुछ कंपनी बता दीजिए जहाँ पे मुझे कंटिन्यूसली अर्निंग भी मिलेगा, साथ ही साथ फ्यूचर में अच्छा खासा रिटर्न भी मिलने का क्षमताएं हो सकते हैं। तो उसमें से कुछ कंपनी आपके साथ लेके आया हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। TELEGRAM में ज्वाइन नहीं किया तो वो भी कर सकते हैं। आप डेली बेसिस कोई भी स्टॉक के ऊपर ट्रेडिंग हो रहा है तो ट्रेडिंग आप करना चाहते हैं तो जाकर ज्वाइन करके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं सबसे पहले कंपनी के बारे में जिसका नाम है IRFC। जिसका हालत आप देखेंगे तो कंपनी जब से स्टार्ट हुआ तब से लेकर कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया। एक ही रेंज में कंपनी देखा जाए तो दो साल तक का परफॉर्मेंस दिया। उसके बाद 2022 के अक्टूबर माह में के बाद एक रैली देखने को मिला था। आज वही रेंज के ऊपर कंपनी ट्रेड कर रहा है। तो खास कुछ परफॉर्मेंस कंपनी नहीं दिखाया, फिर भी इस कंपनी के ऊपर आपको भरोसा होना चाहिए क्योंकि कंपनी इंडिया की एक लीडिंग फाइनेंस कंपनी है, एक एनबीएफसी है जो रेलवे गवर्नमेंट के ऊपर फाइनेंस करते हैं। मान के चलिए रेलवे गवर्नमेंट के जितने सारे कंपनीज हैं उनमें से अगर फाइनेंस डिपार्टमेंट में कोई भी काम करना हो तो आपको आई आर मतलब IRFC के पास ही जाना पड़ेगा, मतलब IRFC के माध्यम से ही काम होगा। तो रही बात इस कंपनी के डिटेल्स के बारे में, तो IRFC जो है वो कोई छोटा मोटा कंपनी नहीं है। 36,600 करोड़ के आसपास मार्केट कैप है। करंट प्राइस अट्ठाईस रुपीज़ के आसपास है। हाई था 37, लो था 19। तो कंपनी का पी रेशियो एकदम लो है क्योंकि कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड देता है। इस डिविडेंड के चलते कंपनी का वैल्यूएशन हमेशा सस्ते में देखने को मिल जाता है। कंपनी का बुक वैल्यू कंपनी के करंट प्राइस से ऊपर देखने को मिला है। साढ़े चार से पाँच परसेंट के आसपास डिविडेंड यील्ड है। इसका मतलब एक लाख रुपया आपने सालाना इसके ऊपर निवेश करके रखे हैं तो आपको पाँच हज़ार का परसेंट सॉरी पाँच हज़ार का टोटल डिविडेंड कंपनी दे चुके हैं। रही बात कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी के बारे में, तो कंपनी का डेप्थ उतना ज़्यादा नहीं है। सॉरी मतलब एक्चुअली देखा जाए तो कंपनी की जो डेप्थ है वो उतना बहुत बड़ा डेप्थ नहीं है। हाँ, फाइनेंस कंपनी हिसाब के देखा जाए तो कंपनी के ऊपर डेप्थ दिखेगा क्योंकि फाइनेंस कंपनी हमेशा डेप्थ लेकर ही काम करते हैं। आपको देखना है डेप्थ लेने के बाद भी कंपनी किस तरीके से खुद का प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है। अच्छा खासा प्रॉफिट को मेंटेन कर रहा है। 6000 करोड़ के आसपास कंपनी प्रॉफिट मेंटेन किया। तो रही बात कंपनी का डेटोस डे में, तो आपको यहाँ पे कोई परफॉर्मेंस नहीं दिखेगा। मुझे पैग रेशियो बेस्ट लेवल में लगा, इसका मतलब कंपनी का वैल्यूएशन एकदम ठीक ठाक है। कंपनी के बाकी पैरामीटर्स के हिसाब से देखा तो कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस, कंपनी जिस तरीके से सेल्स कर रहा है उसके हिसाब से कंपनी का एक्सपेंस एकदम ना कर। देखिए इसका खर्चा क्या है, इसका खर्चा ऑफिशियली खर्चा है, कोई रॉ मटेरियल्स का खर्चा, कोई बेचने का खरीदने का खर्चा नहीं है, सिर्फ ऑफिशियल मेंटेनेंस का खर्चा है। चाहे वो कम, इसका अगर एसेट दिखा दूँ तो आपको कंप्यूटर्स के जो मतलब एसेट है वो ही आपको ज़्यादा दिखेगा। मैं आपको दिखाऊंगा। ओपीएम देखिए, पहले 100% का ओपीएम था, आज 99% के, मतलब इसका मतलब ओपीएम तो धमाका जैसा ओपीएम है। तो इस तरीके से कंपनी के ऊपर आपको जरूर फोकस होना चाहिए जो स्ट्रेंथ मेंटेन करके हमेशा ग्रोथ करते जाते हैं। आप कहेंगे सर कंपनी ने तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, इसी का तो फायदा आपको उठाना चाहिए। इतने सस्ते में इतना अच्छा खासा कंपनी आपको मिला है, इससे मौका आपको दोबारा नहीं मिलेगा। तो कंपनीज के इन्वेस्टर के बारे में बात करूं तो इन्वेस्टर आप देखेंगे तो प्रोमोटर के पास सबसे ज़्यादा होल्डिंग है। उसके बाद आज देखिए धीरे धीरे करके F I S D S भी होल्डिंग धीरे धीरे करके यहाँ पे बढ़ा रहा है। साथ ही साथ पब्लिक के बारे में बात करूँ तो साढ़े नौ परसेंट के आसपास भी पब्लिक के पास होल्डिंग देखने को मिलेगा। तो रही बात कंपनी का कैश फ्लो का, आप कहेंगे सर आप, आप हमेशा बोलते हैं कि जितना कंपनी खाते में पैसा दिखा रहा है उतना उससे भी ज़्यादा और उसके आसपास कंपनी के हाथ में कैश होना चाहिए। यहाँ पे तो बिग नेगेटिव है, ऑब्वियसली नेगेटिव रहेगा, क्योंकि देखिए जो कंपनी फाइनेंस के ऊपर काम करती है उसका काम ही ऐसे है, पहले वो मार्केट से लोन ले, उसके बाद उस लोन को वो बांटे। अगर कितना भी हाथ में पैसा है वो पैसे को फिर से वो लोन के हिसाब से बांटेंगे। तो इसी तरीके से काम चलता रहता है। रही बात इस कंपनी का चार्ट पैटर्न का, तो मैं आपको पहले बोल चुका हूँ, मैं एक ट्रेड भी ले चुका था। इस लेवल को ब्रेकआउट करने के बाद मुझे यहाँ पे ट्रेड अच्छा खासा मिला था। अच्छा खासा एक ट्रेड लेवल में आपके साथ भी शेयर किया था। इस लेवल ब्रेकआउट होने के बाद एक रैली आपको दिखेगा। तो इस कंपनी के ऊपर जरूर फोकस रखना। सेकेंड जो कंपनी है जिसका नाम है RailTel, sorry railway corporation India limited. तो जो एक्चुअली रेलटेल नाम से जाना जाता है। देखिए रेलवे जितने सारे टेलीकॉम डिपार्टमेंट है, जितने सारे इंटरनेट डिपार्टमेंट है, तो उसी को टोटली कंट्रोल करते हैं रेलटेल। आप, आप देखेंगे बहुत सारे स्टेशंस में अभी आपको वाईफाई फ्री में मिलेगा और बहुत सारे टेलीकॉम सेक्टर, मतलब रेलवे का जो टेलीकॉम सेक्टर है पूरा का पूरा स्ट्रक्चर कंपनी के ऊपर ही डिपेंडेंट है। इसका मतलब रेलटेल एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपनी है जो आप, आपको एक अच्छा खासा धमाका फ्यूचर में दे सकते हैं। कंपनी एक सस्ते में देखने को मिला है, एक सौ पाँच रुपीज़ के आसपास देखने को मिला है, तो ऑब्वियसली उतना ज़्यादा प्राइस, प्राइस नहीं है। हाँ, आप कह सकते हैं कंपनी का मार्केट कैप 3,300 करोड़ के आसपास है, मतलब उतना ज़्यादा बड़ा कंपनी नहीं है। फिर भी इस कंपनी में स्ट्रेंथ है, उस हिसाब से कंपनी फ्यूचर में आपको अच्छा खासा काम करा सकते हैं। देखिए कंपनी का जो काम है broadband connection, VPN services, telecom and यहाँ पे देखिए मल्टीमीडिया नेटवर्क्स एंड आप देख सकते हैं ट्रेन कंट्रोल्स। तो देखिए एक जगह पे जो ट्रेन को कंट्रोल किया जाता है सिग्नलिंग के माध्यम से, तो वो भी इसी कंपनी के प्रोजेक्ट है। इस कंपनी में स्ट्रेंथ है। और रही बात कंपनी का कर्जे का, जीरो डेप्थ है। कंपनी का वैल्यूएशन मुझे अच्छा खासा लगा, दो रिटर्न इक्विटी रिटर्न और कैपिटल एम्प्लॉय ठीक ठाक है, पी रेशियो ठीक ठाक एकदम बेस्ट लेवल में है। कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी ठीक है, प्रमोटर के पास 72% का होल्डिंग है। तो हर पैरामीटर आपको पॉजिटिव दिखेगा। हाँ, थोड़ा सा वैल्यूएशन के हिसाब से इधर उधर दिखेगा, तो फिर भी छोटा कंपनी है, वैल्यूएशन इधर उधर दिखेगा आपको। प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करें तो कंपनी जितना सेल्स दिख रहा है उसके आसपास कंपनी के एक्सपेंस भी हो रहा है। तो अच्छी बात यही है कंपनी का ओपीएम कंट्रोल में है। पहले जो ओपीएम था थोड़ा सा यहाँ पे डाउन हो चुके हैं, फिर भी ओपीएम को कंपनी कंट्रोल में रख, रखने का कोशिश करते हैं हमेशा।
कंपनी सारे एक्सपेंस को मिटाने के बाद भी कंपनी के हाथ में आ चुके हैं प्रॉफिट। तो कंपनी कुछ खास परफॉर्मेंस अब आज तक नहीं दिया, फिर भी कंपनी का सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ एक एवरेज लेवल के आसपास है। रही बात कंपनी का कैश फ्लो का, तो कंपनी के देखिए कैश फ्लो अच्छा खासा मेंटेन हो रहा है। जितना कंपनी कैश दिखा रहा है खाते में उतना ही पैसा के आसपास कंपनी के हाथ में पैसा भी आ रहा है। ठीक, अच्छी बात है इस कंपनी के डिटेल्स में। तो इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो प्रोमोटर के पास देखिए 72% के आसपास होल्डिंग देखने को मिला। और रही बात कंपनी के एफ के, कंपनी के डी एस के और पब्लिक के, इस तीनों प्रोजेक्ट के ऊपर आप देखेंगे तो अच्छा खासा एक धमाका यहाँ पे देखने को मिला है, जहाँ पे पब्लिक के पास 21% का होल्डिंग है और एफ I और डी एस के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग देखने को मिला है। तो इस कंपनी के ऊपर भी आप जरूर फोकस रखना। कंपनी में आज तक कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, तो लॉन्ग जर्नी के लिए आप सोचेंगे तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकता है। तो कंपनी आज तक देखा जाए तो 2.29% का डिविडेंड दे चुके हैं। तो इसका डिविडेंड यील्ड 2.29% के आसपास है। इसका मतलब एक लाख रुपया में कंपनी दो हज़ार दो सौ नब्बे रुपीज़ के आसपास डिविडेंड दे चुके हैं। तो थर्ड जो कंपनी है तो वो भी एक इंपॉर्टेंट कंपनी जिसका नाम है PFC, power finance corporation limited. तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जैसे आपको मैं आईआरएफसी दिखा चुका हूँ, रेलवे फाइनेंस के ऊपर काम करते हैं, पीएफसी पावर सेक्टर के फाइनेंस के ऊपर काम करते हैं। जितने सारे गवर्नमेंट पावर सेक्टर कंपनी है उसके फाइनेंस यही कंपनी करते हैं। तो एक मोनोपोली बिजनेस करते हैं। और इस कंपनी में खासियत मुझे यही लगता है, जब से कंपनी स्टार्ट किया है तब से लेकर आज तक एक ही, एक ही रेंज में काम कर रहा है। कंपनी दो हज़ार आठ, सात से स्टार्ट हुआ, तब से लेकर देखिए कंपनी कुछ ज़्यादा गिरावट नहीं है, ज़्यादा तेजी भी नहीं है। मुझे इस कंपनी में बहुत अच्छा खासा ट्रेडिंग मिलता है, मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से ट्रेड में लेता हूँ। तो इस कंपनी के मार्केट कैप के हिसाब से बता तो कंपनी 41,000 करोड़ के आसपास है। कंपनी के वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत शानदार लो वैल्यूएशन में देखने को मिला है। पी रेशियो बहुत ऊपर है कंपनी का करंट प्राइस के हिसाब से। कंपनी का डेप्थ के बारे में बात करूँ तो 8.82 है, क्योंकि कंपनी एक फाइनेंस कंपनी है तो इसलिए डेप्थ तो दिखेगा। मुझे इस कंपनी में बेस्ट पॉइंट लगा कंपनी का डिविडेंड यील्ड, जो इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे उसको साढ़े सात परसेंट, इसका मतलब एक लाख रुपया में सात हज़ार छः सौ साठ रुपीज़ करके आपको डिविडेंड मिल चुका है इस सालों में। तो कंपनी की अच्छा खासा इनकम भी है, कंपनी का पैग रेशियो एकदम रिजनेबल में है, इसका मतलब वैल्यूएशन एकदम बेस्ट लेवल में है। आपको मैं जरूर कहूँगा अगर आप डिविडेंड के लिए कोई भी सेफेस्ट कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए ऑब्वियसली पीएफसी बेस्ट कंपनी रहेगा। देखिए कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, आपको मैं हर पैरामीटर इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको भी पता चले उस कंपनी में कितना स्ट्रेंथ है। रही बात इस कंपनी का रे, मतलब रेवेन्यूज के बारे में, तो अच्छा खासा रेवेन्यूज आपको देखने को मिलेगा। इंटरेस्ट भी आपको ज़्यादा दिखेगा क्योंकि कंपनी आठ लाख सॉरी आठ परसेंट के आसपास डेप्थ ऑफ इक्विटी है। एक्सपेंस कंपनी कंट्रोल में रखे हैं। तो इस सारी चीज़ मेंटेन करने के बाद भी कंपनी का और देखा जाए तो नेट प्रॉफिट अच्छा खासा मेंटेन हो रहा है। हर साल में कंपनी खुद का नेट प्रॉफिट को ग्रोथ करता है, तो इसलिए कंपनी अच्छा खासा आपको रिटर्न भी दिया और अच्छा खासा आपको डिविडेंड भी दिया। तो मेरे हिसाब से पीएफसी बेस्ट कंपनी होगा मेरे लिए। मैं बहुत पहले से ही पीएफसी के ऊपर निवेश करके रखा हूँ एज ए डिविडेंड पर्पस में, एज ए अच्छा खासा कंपनी के नाते। तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ, कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ, हर पैरामीटर आपको पॉजिटिव दिखेगा। तो रही बात कंपनी का आ, कैश फ्लो का, कैश फ्लो कंपनी देखिए नेगेटिव आपको दिखेगा, क्योंकि मैं बार बार बोल चुका हूँ फाइनेंस कंपनी में आपको हमेशा कैश फ्लो नेगेटिव दिखेगा। कितना भी प्रॉफिट वो दिखा दे, वो प्रॉफिट एक्चुअली हाथ में आ रहा है, उस पैसे को वो नेगेटिव इसीलिए दिखा पा रहा है क्योंकि कंपनी जितना पैसा मान के चलिए एक लाख रुपया सॉरी एक करोड़ रुपया कंपनी के हाथ में आया, वो पैसे को फिर से वो री इन्वेस्ट कर देंगे, मतलब री लोन्स दे देंगे, मतलब लोन लोन फिर से वो दे देंगे। तो इसीलिए इस तरीके से हलचल देखने को मिलता है। इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो इस कंपनी के ऊपर हर कोई इन्वेस्ट करना चाहते हैं, चाहे वो एफ I हो, चाहे वो डी I हो, चाहे वो प्रोमोटर हो, चाहे वो पब्लिक हो। क्यों? क्योंकि इस कंपनी अच्छा खासा रिटर्न भी देते हैं, साथ ही साथ अच्छा खासा यहाँ पे कंपनी आपको डिविडेंड भी देते हैं। तो रही बात इस कंपनी के चार्ट पैटर्न के ऊपर, जिसके ऊपर मैं बहुत बार ट्रेड ले चुका हूँ। मैं ट्रेड इसीलिए लेता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा खासा यहाँ पे ट्रेड मिलता है, क्योंकि मैं हमेशा एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करके देता हूँ। इस ट्रेंड को जब जब रिटेस्ट करते हैं तब मैं ऊपर साइड में इसके छोटा स्टॉप लॉस लगाकर मैं ऊपर साइड में तक ट्रेड लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे भी ट्रेड लिया था और मेरा टारगेट रेशियो इस लेवल में था, मगर यहाँ से इस लेवल में आने के बाद यहाँ पे एक मुझे रजिस्टेंस मिला तो यहाँ पे मैं एग्जिट हो गया। तो फिर से इस रेंज रेंज को टच किया तो यहाँ पे मैं सेलिंग साइड में काम नहीं कर सकता, तो इसलिए फिर से यहाँ पे जो आएगा तो उसके ऊपर फिर से मैं मेरा ट्रेड बनेगा तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो इस तरीके से ट्रेड आप लेना चाहते हैं ट्रेडिंग के लिए और इन्वेस्टमेंट के लिए आप स्टॉक के बारे में जानकारी पाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे साथ बने रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। बाय।